Audio Jungle. Audio Jungle.
Video में हम देखेंगे कि back pressure क्या होता है और हम इसको मशीन में कैसे देते हैं, इसका क्या काम होता है, इस सभी के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे कि what is back pressure. देखिए, जब स्क्रू, स्क्रू से जो plastic material होती है उसको मोल्ड में इंजेक्ट करते हैं। जैसे ये मान लीजिए हमारा मोल्ड है, ठीक, ये plastic material ग्रेनुअल्स है जिसके द्वारा अंदर आता है और ये, ये इसको रिसिप्रोकेटिंग स्क्रू बोलते हैं, ठीक। इस स्क्रू के द्वारा हमारा जो मटेरियल होता है यहाँ से स्क्रू के द्वारा ये मोल्ड में इंजेक्ट होता है। तो मोल्ड में इंजेक्ट करते के बाद जो नोजल ये हमारा होती है, ये नोजल के पास, ये जो नोजल के पास मटेरियल बच जाता है, तो उस जो मटेरियल बच जाता है ना, उस मटेरियल बचे हुए मटेरियल के द्वारा जो स्क्रू होती है उस पर pressure लगता है, स्क्रू पर उस मटेरियल के द्वारा, उसी pressure को हम back pressure बोलते हैं। एक बार और फिर देखते हैं कि back pressure हम आ, किसे कहते हैं कि जब स्क्रू के द्वारा plastic material को मोल्ड में इंजेक्ट करता है प्रोडक्ट बनाने के लिए, तो जो नोजल होती है उसके पास मटेरियल बच जाती है। तो जो मटेरियल बच जाता है उस मटेरियल के द्वारा जो हमारा स्क्रू होती है उस पर रिटर्न फोर्स लगता है, pressure लगता है, उसी pressure को हम back pressure कहते हैं। ठीक, back pressure कैसे लगता है इसको हम देखते हैं। देखिए, ये जो हमारा दो वाल्व होता है, जैसे कि एक ये हो गया, एक यहाँ पर रहेगा वाल्व, दो वाल्व रहता है। एक वाल्व से हमारा जो ऑयल होती है, हाइड्रोलिक जो ऑयल होती है, वो एक वाल्व से अंदर की तरफ आती है तो स्क्रू आगे की तरफ जाता है। जब एक वाल्व से, से ऑयल हमारा अंदर आएगा pressure से, तो जो स्क्रू रहेगी वो रोटेट करते हुए हमारा आगे की तरफ आएगी, तो जो मटेरियल रहेगी वो मोल्ड में इंजेक्ट होगा। और जब स्क्रू हमारा पीछे जाएगा तो इधर से जो हमारा दूसरा वाला पाइप रहता है जो आउट का काम करता है, उसके द्वारा जो ऑयल होगी वो आउट हो जाती है। तो इस तरह से हमारा स्क्रू जो होती है वो इंजेक्शन करती रहती है, बैक आती है, आगे जाती है। तो जब यहाँ पे मटेरियल जम जाता है तो इन, इस मटेरियल के द्वारा जब हमारा स्क्रू पर pressure लगता है, उस दिशा में, उस पोजीशन में जो हमारा ऑयल का सर्कुलेशन रहेगा इसमें, वो जिधर से आउट होने वाला होता है उधर से इन होता है और जिधर से इन होता है उधर से ऑयल हमारा आउट होता है। यही कहने का मतलब है कि जब मटेरियल के द्वारा स्क्रू पर pressure लगता है उसी pressure को हम back pressure बोलते हैं। और back pressure देने से जो हमारा मटेरियल होती है वो होमोजीनियस मिक्सिंग होती है। अगर अगर मान लीजिए हम back pressure इंक्रीज कर रहे हैं तो जो हमारा स्क्रू का रोटेशन है ये उसकी रोटेशन कम हो जाएगी और वो स्लोली में पीछे रोटेट करते जाएगा। जो हमारा स्क्रू है वो पीछे तो रोटेट करते जाएगा लेकिन वो स्लोली में रोटेट करते हुए पीछे की तरफ वो स्क्रू हमारा जाएगा। अगर कम रहेगा back pressure तो वो फास्ट रोटेट करते चला जाएगा। तो जिससे अगर हम back pressure देते हैं तो back pressure देने से जो स्क्रू की रोटेशन की साइकिल होती है वो बढ़ जाती है, उसकी जो रोटेशन की साइकिल होती है वो बढ़ जाता है और उससे एक हमारा ये प्रॉफिट होता है जिसके द्वारा जो स्क्रू जो रोटेट होती है उससे हमारा हीटिंग भी मटेरियल का होता है। ठीक। और जो अगर मान लीजिए हम कोई भी पिगमेंट हो गया या कोलरेंट हो गया या कोई दो कलर का या मास्टर बैच हम मिला के उसमें हम मटेरियल को चला रहे हैं, कोई कंपोनेंट बना रहे हैं, तो उसमें back pressure हमको ज़्यादा देना पड़ेगा, क्योंकि back pressure देने से हमारा जो मटेरियल का मिक्सिंग होता है वो अच्छा होता है। ठीक। तो हम देखें कि back pressure क्या होता है। तो back pressure होता है कि जब हम स्क्रू के द्वारा मोल्ड में इंजेक्ट करते हैं मटेरियल, तो नोजल के पास जो मटेरियल बच जाता है उसी बचे हुए मटेरियल से हमारे स्क्रू पर pressure लगता है, उसी pressure को हम back pressure बोलते हैं। अब देखते हैं कि back pressure से हमारा क्या प्रॉफिट होता है, क्या लाभ होता है। देखिए effect of back pressure, back pressure से हमारा क्या इफेक्ट होता है कि अगर हम back pressure ज़्यादा कर रहे हैं तो back pressure ज़्यादा करने से क्या होता है, तो हमारा जो मटेरियल होती है, प्लास्टिक की जो मटेरियल होती है, जो बैरल में हम हॉपर में रख के बैरल में भेजते हैं, तो उसकी जो मिक्सिंग होगी ना वो होमोजीनियस मिक्सिंग होगी, प्रॉपर मिक्सिंग होगी और जो उसकी रोटेशन की साइकिल की संख्या होती है वो बढ़ जाती है स्क्रू का, और उसके द्वारा भी हमारा जो मटेरियल होती है वो मेल्ट होता रहता है। ठीक, प्रॉपर मेल्टिंग मटेरियल। और हम अगर back pressure ज़्यादा कर रहे हैं तो जो हमारी मटेरियल होती है ना वो प्रॉपर मेल्ट होगी, एकदम बराबर होगी, बराबर मिक्सिंग होगी।
ये स्क्रू की साइकिल को बढ़ा देता है back pressure, ठीक, नॉट डिग्रेड मटेरियल। और हम back pressure देने से हमारा जो मटेरियल होगी वो डिग्रेड नहीं होगी, कहीं कम कहीं ज़्यादा ऐसे हीटिंग नहीं होगी, वो बराबर पूरी मिक्सिंग करेगी, जिसके द्वारा हमारा मटेरियल होगी वो अच्छे से मिक्स होगी और कंपोनेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो back pressure से यही हमारा इफेक्ट होता है कि मटेरियल जो होती है वो अच्छा से मिक्स होता है, होमोजीनियस मिक्स होती है, उसकी साइकिल को बढ़ा देता है back pressure देने से, और मटेरियल जो होती है वो डिग्रेड नहीं होता है।